कोटा के महाविर नगर इलाके में आज मकान में आग लग गए जिसमें 65 वर्षी एक बुज़ुर्ग की जिन्दा जल जाने से मौत हो गई मामला महाविर नगर शीत्र का है जहां मकान के ऊपर एक ताप्री नुमा कमरे में यह बुज़ुर्ग रह रहा था अचानक शॉर्ट सर्किट से लगी आग की चपेट में बुज़ुर्ग आ गया और उसकी मौत हो गई बताया जा रहा है कि मृत्र भगवान दास के परीजन घर से बाहर गए हुए थे और भगवान दास पेरलाइसिस बिमारी से ग्रसित थे इस कारण वह आग लगने के बाद भाग नहीं सके और आग की लप्टों में खिरते चले गए जिसकी कारण उनकी मृत्ति हो गई सूचना मिलने पर नगर निगम का अगनी शमंदस्ता भी मौके पर पहुँचा और आग बुज़ा कर शव को बाहर निकाला